हे टेकियो कैसे हो आप लोग? उम्मीद करता हूँ आप लोग अच्छे होंगे और अपना ख्याल रख रहे होंगे। मैं भी अच्छा हूँ। आज हम बात करेंगे कि हम अपने लिनक्स सिस्टम में ज्यूपिटर नोटबुक कैसे इंस्टॉल कर सकते हैं। तो गाइस, सबसे पहला रिक्वायरमेंट आपका ये होना चाहिए कि आपके सिस्टम में पाइथन इंस्टॉल होना चाहिए। अभी चेक कैसे होगा, उसके लिए आप टर्मिनल पर जाओ, कमांड टाइप करो पाइथन थ्री। कमांड टाइप करोगे, अगर आपको प्रॉम्प्ट आ गया तो मतलब पाइथन इंस्टॉल है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। और वैसे भी लिनक्स के सिस्टम पे ज़्यादातर इंस्टॉलेशन होता ही है। अगर इंस्टॉलेशन आपके सिस्टम में नहीं है तो आप आई बटन पे क्लिक करके इंस्टॉलेशन प्रोसीजर जान सकते हो और आसानी से अपने सिस्टम में पाइथन इंस्टॉल कर सकते हो। अभी मैं इस प्रॉम्प्ट से एग्जिट करता हूँ और समझते हैं कि ज्यूपिटर नोटबुक इंस्टॉल कैसे होगा। देखो, एक सिंपल सा कमांड रन कराना है, पिप इंस्टॉल नोटबुक। इस कमांड को रन कराने के बाद थोड़ा लोडिंग होगा, कुछ इंपॉर्टेंट फाइल्स डाउनलोड होगी और आपके सिस्टम में Jupyter इंस्टॉल हो जाएगा। अब इसके हेल्प से आप एक ज्यूपिटर नोटबुक ओपन कर सकते हो और बेसिकली पाइथन का कोड रन करा सकते हो। उसका एग्जांपल देख लेते हैं। कमांड टाइप करो Jupyter notebook. Jupyter notebook type करोगे तो थोड़ी देर में लोड होगा और आपका ब्राउजर ऑटोमेटिकली खुल जाएगा। इसके अंदर आप नए नोटबुक्स बना सकते हो और अपने पाइथन कोड को रन करा सकते हो। तो हम एक नया नोटबुक बना के देखते हैं। क्लिक करो न्यू, क्लिक करो नोटबुक पे, एक नई नोटबुक खुल जाएगी नए टैब पे। आप कर्नल सेलेक्ट कर सकते हो, बेसिकली अपना पाइथन इंटरप्रेटर सेलेक्ट कर सकते हो। यहाँ से हम इसको सेलेक्ट कर लेते हैं एंड उसके बाद ये आपका एक प्रॉम्प्ट है, इसके अंदर कोई भी पाइथन कोड लिखोगे। फॉर एग्जांपल हम लिखते हैं प्रिंट नोटबुक इज इंस्टॉल्ड, ठीक है। उसके बाद प्रेस करो कंट्रोल एंटर। बेसिकली एक शॉर्टकट है इस लाइन ऑफ कोड को रन कराने के लिए। कंट्रोल एंटर प्रिंट किया, नोटबुक इज इंस्टॉल्ड प्रिंट हो गया, यानी कि पाइथन का कोड हमारा रन हो रहा है ज्यूपिटर नोटबुक पे। सो बेसिकली अब आज हमने देखा कि ज्यूपिटर नोटबुक कैसे इंस्टॉल कर सकते हैं। अगर आपको इसका वर्जन जानना है तो आप, आप नया टर्मिनल ओपन कर सकते हो और टाइप करोगे ज्यूपिटर डबल डैश वर्जन। तो Jupyter और Jupyter से रिलेटेड जितने भी फाइल्स है और मॉड्यूल्स है उसके वर्जन आपको आ जाएंगे। फॉर एग्जांपल नोटबुक का भी वर्जन आप देख सकते हो 7.0.6 है। बाकी Jupyter लैब का आप वर्जन देख सकते हो 4.0.10 है और इसके जितने भी डिपेंडेंसीज है उसके वर्जन आप देख सकते हो यहाँ से। तो हमने अपने सिस्टम में ज्यूपिटर नोटबुक इंस्टॉल कर लिया है और अगर आप इस प्रोसेस को फॉलो करोगे तो आपके सिस्टम में भी न्यू नोटबुक इंस्टॉल हो जाएगा। बट यार अगर कोई भी दिक्कत आए या फिर मतलब कोई भी टाइप की एरर आए, जो कि बहुत कॉमन होता है, कभी-कभी एरर आ जाती है, तो आप कमेंट बॉक्स पे डालना, मैं आपको 100% वर्किंग सॉल्यूशन बता दूंगा। अगर इस वीडियो से आपको ज़रा भी हेल्प मिली हो तो प्लीज़ यार एक लाइक तो कर ही सकते हो और अपने दोस्तों से भी शेयर करो, उनके साथ भी पढ़ो, ये चीज़ें काफ़ी अच्छी होती हैं। और यहाँ तक देख लिया है तो सब्सक्राइब तो कर ही दो ना प्लीज़। मिलते हैं अगले वीडियो में।